नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस चैनल गरुड धर्मार्थ पर. दोस्तों, अगर आप भी अपनी लाइफ में कुछ नया सीखने की चाह रखते हैं, तो इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें. बीस मई के दिन साल का सबसे बड़ा सोमवार का दिन है. इस दिन उपाय करने से भगवान शिव बहुत जल्दी प्रसन्न होते हैं. इस दिन बना दिव्य महाशुप संयोग. इस दिन मतलब सोमवार की रात चुप चाप एक मुठी नमक फेंक दे. इस खास जगह पर गरीबी हो जाओगे. यदि आप मात्र एक मुठी नमक चुप चाप यहां फेंक देते हैं, बीस मई सोमवार प्रदोश वरत के दिन आपको माला माल से करोड़पती बनने से कोई नहीं रोक सकता. और साथ ही साथ आपका कोई भी बड़े से बड़ा दुश्मन भी हो, जो आपसे जलता हो, आपकी सफलता को देख कर जलता हो, तो वह भी आपके घुटने टेक देगा, इस उपाय को करने से. दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको नमक से ऐसे अचूक उपाय बताने वाले हैं, चमतकारिक उपाय बताने वाले हैं, जिसे यदि आप 20 मई सोमवार प्रदोश प्षवरत के दिन तो दोस्तों समझ लें, आपके जीवन से ततकाल गरी भी खत्म हो जाएगी, जीवन के दर्द संकट है, और आप एक महीने में करोड़ पती माला माल बन जाओगे, तो दोस्तों, अपने फायदे के लिए पूरा वीडियो देखना, ये वीडियो जरूर ही माला माल बना देगा, आपके और आपके परिवार के भलाई के हेतू, इस वीडियो को आप पूरा देखना, और दोस्तों, वीडियो को शुरू करें, सबसे पहले तो आपसे रिक्वेस्ट करते हैं, कि मातारानी वीडियो को लाइक कर देना सबसे पहले, और सच्चे दिल से कमेंट्स बॉक्स में जैमा दुर्गा जरूर लिख देना जिससे माता लक्षमी की कृपा आपके और आपके परिवार के उपर सदैव बनी रहे और दोस्तों ज्यादा से ज्यादा वीडियो को शेयर जरूर करना जिससे और लोग भी इस वीडियो को पूरा देखेंगे और उपाय को बारीकी से समझेंगे तो यकीन मानिये आपके घर में माता दुर्गा दोड़ी चली आएंगी आपके घर में माता दुर्गा का स्थाई रूप से वास हो जाएगा चारों दिशाओं से धन की प्राप्ति होगी तो नमक से जुड़े उपाय ध्यान से सुनना जिस तरह बताए उसी तरह आपको करने है जी दोस्तों, जैसा कि आप जानते हो हिंदु धर्म में मकर मकर सकरांती का दिन बेहद ही खास समझा गया है इस दिन स्नान, दान, पूजा, पाठ, वतर पनादी करना लाबकारी समझा गया है आपको बता दें कि येवाली सोमवार प्रदोश व्रतिति के भी उपायों को आप करोगे या दोस्तों, दरशल इस समय में पढ़ने वाली सोमवार प्रदोश व्रतिति तीन साल में एक बार आती है माननिता है कि इस दिन जो मनुष्य श्राद्ध कर्म करता है अपने पूरवजों की आत्मा की तरक्की के लिए शान्ती के लिए के लिए जो भी उपाय है उस मनुष्य को संकट मुक्ती मिल जाती है जीवन के जो भी दुख दर्द संकट है खत्म हो जाते है घर परिवार में खुशहाली आती है दोस्तों इस दिन मतलब पौश, दुरगा, प्रदोश वरत के दिन आपको सुभह जल्दी स्नान करना है इस दिन पवित्र या सरोवर में स्नान करना बहुत अधिक महत्व होता है यदि आप पवित्र नदी या सरोवर में सनान ना कर सकें, तो घर पर ही नहाने वाले पानी में गंगाजल की कुछ डाल कर सनान करें और मन ही मन नमोकार्य करने चाहिए, तरप्ण करें, दान करें, इन पावन दिन के विधि विधान, पूजा अर्चना करनी चाहिए, आरती कर जितना हो सके आपको लाभ मिलेगा। और दोस्तों, अब बात करें, आपको नमक से जुड़े कौन-कौन से उपाय करने हैं, जिससे कि आपको तमाम तरह के दर्द संकटों से छुटकारा मिल सके और ततकाल गरीबी खत्म हो जाए और आप एक महीने में करोड़ पती बन जाएंगे। मालामा तो चलिए शुरू करते हैं, नमक से जुड़े कौन-कौन से उपाय हैं, जो कि आपको पौश, सोमवार, प्रदोश वरत के दिन जरूर करने चाहिए। नमक का प्रयोग हम खाने पीने की चीजों में करते हैं। जरा सा नमक में कम ज्यादा हो जाए तो खाने का टेस्ट बिगड़ जाता है। कहने का है कि नमक का हमारे खान-पान में बहुत महत्व होता है। यृक्त बचाने के लिए भी इसका उपाए किया जाता है। हम तंत्र में नमक को चंद्र और शुकर का प्रतिनिधि समझा जाता है। नमक से जुड़े ऐसे वास्तू उपाए किये जाते हैं, जिन्हें करते ही आपकी सारी समस्याएं खत्म हो जाती हैं और आपके जीवन में खुशियां ही खुशियां हैं। जी हाँ दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपको नमक के कुछ ऐसे उपाए और टोटकों के बारे में बताने जा रहे हैं, जो आपकी सभी समस्याओं का समाधान कर सकती हैं। जी हाँ दोस्तों, नमक का प्रयोग कई तंत्र और मंत्र टोने टोटके में भी किया जाता है। काला नमक या नमक का यूज किया जाता है। ऐसा कहा है कि नमक को कभी भी किसी मनुष्य को अपने सीधे हाथ से नहीं देना चाहिए। कहते हैं कि सीधे हाथ से नमक देने से इनसान से आपकी हो सकती तंत्र शास्तर के अनुसार। यदि नमक को सही तंत्र मंत्र के साथ उपाय किया जाए, तो आपको रातों रात अमीर भी बना सकता है। आप धन से भी बन सकते हैं दोस्तों। पोचा लगाते समय मिलाए नमक दूर होगी धन की कमी। दोस्तों आप जब भी अपने घर पोचा लगाए तो उसमें कुछ नमक जरूर मिला दें। ऐसा करने से आपके जीवन की जो भी परेशानिया हैं खत्म हो जाएंगी। कम से कम आप हफते में दो बार तो ऐसा जरूर करें। कहते हैं घर में नमक वाला पोचा लगाने से शीघर ही धन की प्राप्ति होती है। ये पूरे घर को पॉजिटिव उर्जा से होता है और घर में जो भी नेगिटिव उर्जा है वह बाहर निकल जाती है। इसलिए आप घर की तरक्की के लिए नमक के पोचे को जरूर लगा जाता है। इसलिए यदि आप नमक को कांच की प्याली में शौचा लए या फिर सनान घर में रखेंगे तो वहां से निगिटिव एनरजी का नाश होता है। इसके अलावा इस उपाय से वहां मौजूद सूक्षम भी नश्ट होते हैं। इसलिए आप अपने घर के शौचा जालाए या फिर सनान घर में एक कांच की कटोरी में नमक जरूर रखें। तंतर शास्तर एक और उपाय बताया गया है कि नमक को कांच प्याली में भरकर उसके अंदर तेरह पांच। यदि आप लॉंग डाल दें। ऐसा करने से घर में धन की बरकत होती है और दुरगा जाल कर पानी से सनान कराएं तो बच्चों को बुरी नजर नहीं लगेगी। साइंटिफिक रीजन भी है कि ऐसा करने से उन्हें एनरजी से भी संबंधित कोई बीमारी नहीं होगी। साथ ही आपके घर में सदैव क्लेश रहता है तो नमक का ये उपाय जरूर करें। या द कांच के गिलास में सेंधा नमक डाल कर बेडरूम ड्रॉइंग रूम या फिर आप घर के किसी भी कोने में रख सकते हैं। नमक नकारात्मक उर्जा को सुख लेगा। घर में हालाद धीरे धीरे सुधर जाएंगे और आपके घर उर्जा का वास होगा। और साथ ही यदि आ करने से भी यदि आप अपने विरोधियों को अपना मित्र नहीं बना पा रहे तो आपको अपने पास एक डिब्बी में थोड़ा सा नमक रख दे। एक हफ़ते बाद उस नमक को बदल कर दोबारा नमक रखे धीरे धीरे में लगेगा। साथ ही साथ नमक का ये महत्वपू उपाय हम आपको बता देते हैं जिन लोगों को नौकरी नहीं मिल रही या फिर बिजनिस में घाटा हो रहा है तो उनके लिए शास्तर में ये उपाय बताया गया है इसके लिए आपको अपने हाथ में पिसा हुआ नमक लेकर उसे सिर पर से बाहर घुमा लेना है। फिर इस नमक को दर्वाजे के बाहर फेंक दें। ऐसा लगातार तीन दिन करें। यदि इससे भी आपको लाब न मिले तो नमक को सिर पे से तीन बार उतार कर शोचाले में आपको फ्लैश कर दें। इससे आपको जल्द फाइदा कम मिलेगा। साथ ही जोतिश शास्तर के अनुस साथ ही डली वाले नमक को लाल रंग के कपड़े में बांध लें। राहू केतु ग्रह समझा गया है। वास्तु शास्तर के अनुसार नमक कांच दोनों का ही संबंध राहू और उर्जा का केतु से है। ऐसे में कांच की कटोरी में नमक भरकर बांत रूम में रख दें। ऐ ऐसा करने से केतु के अशुब असरों से मुक्ति मिलती है, और सकारात्मक उर्जा घर में बनी रहती है, घर परिवार में सुक सम्रिद्धि होती है, परंतु ध्यान रखें कि नमक को हर पंद्रह दिन के बाद आप जरूर बदलें, और साथ ही साथ भोजन करते समय आपको दाल या सबजी में, यदि नमक या मिर्च कम लगे, तो उपर से आप उसमें नमक और मिर्च ना डालें, ऐसे में आप नमक या काली मिर्च का ही उपाय करें, ऐसा करने से शनी मंगल का दुष्ट असर भी नहीं होगा, साथ ही यदि आप पैसों की किल्लत से जूज रहे हैं, पै या दोस्तों ऐसा करने से नेगेटिव एनरजी खत्म होगी और पॉजिटिव एनरजी घर में प्रवेश करेगी, और आपको ऐसा करने से आपके घर में कभी भी अन्धन की कमी नहीं, और मा, सदैव आपके पर आशीरवाद बना रहेगा, और साथ ही साथ, यदि आपको वि काम में बाधाएं आती, और जो काम अच्छे से संपन्न करना चाहते हैं, वह नहीं कर पाते, जाहिर है, यदि आपके मन में इरश्या और द्वेश की भावना नहीं है, नमक डाल जरूर चाहिए, ऐसा करने विरोधी द्वारा लिए पहलाई जा रही नकारात मकता नश्ट ह हो जाती है, और साथ ही साथ, यदि आर्थिक स्थिति को मजबूत बनाना है, तो नमक का ये उपाए जरूर करें, या दोस्तों, यदि आप बहुत समय से आर्थिक परेशानियों का सामना कर रहे हैं, आपको ये पानी बदलना है, ध्यान रखिए, जो भी आप में नमक घोल कर रखें, वकांच की शीशी होनी चाहिए, ऐसा करने से अपनी आर्थिक स्थिती में सुधार महसूस होने लगेगा, आपको धन के बनने लगेंगे दोस्तों, और साथ ही साथ, धन की देवी मा, दुर्गा को प्रसन करने के लिए, नमक का यह उपाय आप जरूर करें, कि द भूल जाता है, ऐसे में जब भी आपको महसूस हो कि लाल कपड़े में हुआ नमक खत्म होने लगा है, तो आप में और नमक दें, या दोस्तों, लाल कपड़े में नमक बांध कर अपने तिजोरी में रख सकते हैं, या फिर थोड़ा सा नमक लाल कपड़े में बांध कर आपको धन की प्राप्ति होने लगेगी। विदेशी लोग हाथों से नमक गिरने से अशुब मानते हैं। जोतिश शास्त्र अनुसार नमक को चंद्र और शुक्र का प्रतिनिधी समझा जाता है। नमक को स्टील या लोहे के रखते हैं। तो ये चंद्र और शणी का मिलन होगा, जो कि बहुत ही घातक सिद्ध होता है। यहां तक कि आप कंगाल भी हो सकते हैं। ये रोग और शोक का कारण बन जाता है। नमक को किसी के पात्र में भी भूल कर भी नहीं रखना चाहिए। नमक को कांच के पात्र में ही रखना चाहिए, बहुत ही शुब समझा जाता है। जब कोई मनुष्य नमक को लोहे के बरतन में या प्लास्टिक के बरतन में रख देता है, तो उसे गरीबी करना पड़ता है। चंद और हो जाते हैं। दोस्त, अक्सर खाने में नमक कम हो जाता है। और तब आप ऐसी स्थिती में थोड़ा नमक लेकर खाने में डालते हैं और बाकी फेंक देते हैं, जो की बहुत ही अशुब समझा जाता है। नमक का गिरना बिलकुल भी अच्छा नहीं समझा जाता। गुलगाड या जैसे इसे दुर्भाग्य और विवाद का सूचक समझा जाता है। भारत में इसका गिरना बहुत ही अशुब समझा गया है। नमक को गिराने से चंद्रमा और शुक्र दोनों कमजोर हो जाते हैं, जिसके कारण साथ छोड़ देती है। और आजीवन आपको गरीब रहना पड़ता है। दोस्त शास्त्रों के अनुसार समझा जाता है कि शाम के कभी किसी से नमक नहीं लेना चाहिए और ना ही देना चाहिए। जब आप अपना नमक शाम के समय किसी और को दे देते हैं, तो आपके घर की सुक सम्रिद्धी ही चली जाती है। साथ ही साथ नमक लेने वाला भी बरबाद है. इसी लिए शाम के समय नमक नहीं लेना चाहिए. दोस्त और नमक मिले पानी से पोचा लगाने से, घर में जितनी भी नकारात्मक उर्जा होती है, वो नश्ठ हो जाती है. दो बार नमक मिले, पानी से पोचा जरूर लगाएं. परन्तु याद रहे नमक मिले, पानी से दो पहर के समय पोचा नहीं लगाना चाहिए. दो पहर में जब कोई मनुष्य घर की साफ सफाई करता है, तब इससे घर में दुर्गा नहीं मा, दुर्गा वास हो जाता है. माता दुरगा आपके घर में प्रवेश नहीं कर पाएगी और वो घर में उदए से पहले खुलता हो क्योंकि सूर्योदय से पहले जब किसी का दर्वाजा बंद होता है। का ये उपाए थोड़ा सा वाला नमक और थोड़ा सा संख्या में साबुत लाल मिर्ची लें उसमें डंठल होना चाहिए एक टुकडा कोईला लें और थोड़ी सी हल दी अब इन सभी को कागज में लपेट कर उसकी नजर उतारें जिसे नजर लग गई हो सर के उपर से साथ बार गुमाएं और इसे अगनी में जला दें अगनी आप किसी पात्र में घर में ही जलाएं दोस्तों आप यकीन नहीं करेंगे एक मिनट में सारी नजर उतर जाएगी ये उपाए खुद हमारी माता जी हमारे उपर बरसों करती चली आ रही है ये कारगर होता इस से आपकी सभी मनोकामना पूर्ण हो जाएगी क्योंकि नजर से पत्थर भी तूट जाता है आप तो है ये उपाए बुरी नजर को कोसों दूर रखता है लाजमी है कि जब आपके उपर नजर ही नहीं होगी तब आप कामयाभी की ओर क्योंकि नजर लगने से हम कुछ नहीं कर पाते इसी लिए इसका उतरना भी है जरूरी दोस्तों सोते समय तकीये के नीचे नमक रखकर सोने से जितनी भी आपके अंदर उर्जा होगी ये उसको अपने सुख लेता है और आप सुबह के एक आनंद दायक जीवन को महसूस करते हैं जब आप सोते तकीये के नीचे नमक रखे तो काले कपड़े में बांध कर ही रखे फिर इसे कर दे दोस्तों चाए में नमक नहीं डालना चाहिए बहुत ही अशुब समझा जाता है चाए में नमक डालकर पीने आपके शरीर में कई घातक बीमारी पनपती है इससे आपका खून धीरे धीरे जलने लगता है कम लगता है आपकी हड़ियां कमजोर होने लगती है चाय में कभी नमक कभी न डाले इससे आपकी मृत्यू भी हो सकती है दोस्तों के दिन नमक का दान करना बहुत ही शुब और मंगलकारी समझा जाता है इससे मान सभी नवग्रह शांत हो जाते हैं शानी देव की असीम कृपा इनके उपर बरसती है शनिवार के दिन नमक दान करना आपके लिए खजाने का मार्ग आप कभी भी धनी हो सकते हैं शनिवार को नमक जरूर दान करें भूल कर भी ज्यादा मात्रा में नमक नहीं खाना चाहिए इससे आपका नमक के साथ घुल सकता है आपका खून सुख सकता है आपको हरदय हो सकती है शुगर की बीमारी हो सकती है आपके पेट में हो सकती है आप अपनी की रोशनी खो सकते हैं ज्यादा नमक खाने से आपकी हड्डियों का सुरमा बन सकता है नमक ना कम ना ज्यादा इसे सीमित मात्रा में ही खाना चाहिए अच्छा समझा जाता है शरीर के दोस्त जो मनुष्य नमक की कदर करता है उसके उपर सदैव माता दुरगा का आशीरवाद वरत को अपने हाथ से बिलकुल भी नहीं जाने देना चाहिए क्योंकि इस बार की जो वैशाख प्रदोश वरत पढ़ रहा है ये सोमवार के दिन ही पढ़ रहा है अब आप लोग समझ है कि सोमवार के दिन वैसे भी भगवान शिव जी को बहुत ही ज्यादा प्रिय होता है और जो वैशाख मास सोमवार प्रदोश वरत का दिन होता यह दिन भी भगवान शिव जी को बहुत ही ज्यादा प्रिय होता है और यह दोनों ही दिन एक ही दिन पढ़ रहे हैं मतलब इस बार की जो बड़ा सोमवार है वह भी खास रूप से वैशाख महीने के बड़े सोमवार के दिन ही पढ़ रही है जो कि 20 मईए 2024 के दिन पढ़ रही है इसको आप लोगों को अपने हाथ से जाने नहीं देना चाहिए और इस दिन आप लोगों को यह पांच कनर के फूल वाला उपाए जरूर करना चाहिए जो कि पंडित जी ने अपनी शिव महापुरान कथा में पहले बताए हुए है जो कि सिर्फ और सिर्फ वैशाख महीने में पढ़ने वाली इस बड़े सोमवार के दिन के ही है यह उपाय हम आपको वैशाख महीने के पढ़ने वाले बड़े सोमवार के कुछ दिन पहले ही बता रहे हैं ताकि आप लोग इन उपाय को अच्छे से सुन लो, समझ लो और इन उपाय को और आप इन उपाय का फल भी जरूर ले लो ठीक तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले उपाय के बारे में बात करते हैं जो कि आपको इस वैशाख महीने बड़े सोमवार के दिन करना है तो चलिए दोस्तों, जानते हैं, आखिर इस उपाय को करना किसको है, किस समय करना है, कैसे करना है और उपाय को करने की विधी क्या है तो सबसे पहली चीज दोस्तों यहाँ पर ये वाला जो उपाय है ये किसको करना है तो देखो ये वाला जो है ये घर में सभी सदस्यों को करने की जरूरत नहीं है घर में से यदि कोई एक बड़ा या मुख्य सदस्य भी इस उपाय को करेगा तो उसके परिवार की सारी मनोकामनाएं पूर्ण होंगी यह सुख तो उसके घर में सुख और शान्ती भी बनी रहेगी और जो भी मनोकामना होगी वह तो पूर्ण होगी ही होगी और यदि चाहे तो भाई, घर, परिवार में से सब अलग-अलग भी अपने लिए ये वाला उपाय कर सकते हैं तो चलिए, अब बात करते हैं कि यह उपाय आपको क्यों करना है तो दोस्तों, अपनी कामना के लिए या अपने घर-परिवार की मनोकामना के लिए सुख और शांती के लिए धन के लिए जो भी आपकी मनोकामना हो, उसके लिए आप लोग ये पाँच कानर के फूल वाला उपाय कर सकते हो अब दोस्तों, बात करते हैं इस उपाय को करने का समय कि आप लोग यहाँ पर जान लो कि इस उपाय को करने का जो समय है वो मुख्य रूप से सुभह का समय और शाम का समय भी आप चाहें तो इस उपाय को कर सकते हैं आपको जब समय मिल जाए तब आप इस उपाय को करना तो चलिए दोस्तों, अब समझते हैं कि इस उपाय को करने का विधी है और उपाय की सामगरी क्या-क्या चाहिए तो सबसे पहले चीज़ दोस्तों, हम आपके यहां पर बता दें कि इस उपाय का नाम है पांच कनेर के फूल वाला उपाय तो दोस्तों, आपको इस उपाय के लिए पांच कनेर के फूल जुगाड करना पड़ेगा तो सबसे पहली चीज, यहां पर आपको नौकनेर के फूल लेने पड़ेंगे जब आप फूल ले लिया, तब आप इस उपाय को कीजिए उपाय को करते समय शुद्धता का खास रूप से ध्यान रखना सुबह उपाय हो, तो स्नान मतलब, जितना जल्दी सुबह इस उपाय को कर सकते हो, उतनी जल्दी कोशिश करना और शाम के समय उपाय कर रहे हो, तो हात मुँधो कर शुद्धता का खास रूप से आप लोग ध्यान रखना शाम के समय आपको स्नान करने की जरूरत नहीं है अब आपको करना क्या है, ध्यान से सुनो देखो, वैशाख महीने बड़े सोमवार के दिन, जिस भी समय आप इस उपाय को कर रहे हो सुबह के समय, चाहे शाम के समय, अपने उपाय की सामगरी को तयार करके आप निकल जाना अपने घर के पास में, जो शिव मंदिर हो, जहां पर शिवालय हो, शिव लिंग विराजित हो, वहां पर पहुँच जाना क्या क्या लेकर पहुँचना पांच कनीर के फूल लिये हैं, और जो है, एक गोल बाती का घी का दीपक है ना, ये खास रूप से उपाय की सामगरी है, इसके अलावा पूजन सामगरी, एक लोटा जल वगैरह, वहां आप अलग से लेकर जा सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, सबसे पहल पहले आप शिवजी के दर्शन करेंगे, ठीक दर्शन करने के पश्चात ही इस उपाय नहीं करना है, पहले आपको पूजन अर्चना करना है, उसके पश्चात उपाय करना है, और इस उपाय के लिए आप एक लोटा जल कम से कम लेकर जरूर जाना, चैत्र नवरात्री में भी जल चढ़ाने का खास महत्व होता है, तो जैसे ही आपकी पूजन अर्चना हो जाए, पूजन अर्चना करने के पश्चात आप लोग शिवलिंग के पास में सामने या आसपास कहीं पर भी बैठ जाना, और अपने उपाय की सामगरी को निकाल लेना, इसी तरह से शाम के समय भी करना, शाम के समय सीधा उपाय मत करने लग जाना, पहले भगवान के दर्शन करना, उसके पश्चात में शिवलिंग के पास में बैठ जाना, और कोई यदि पूजन सामगरी को चढ़ाने के लिए लाए हुए हो, तो पहले पूजन सामगरी कर लेना चढ़ा देना, वह जो गोल बाती का घी का दीपक है, उसको जला ले हैं, इस दीपक को जलाने के लिए आप किसी और की माचिस नहीं लोगे, आप अपने ही घर से अपनी माचिस लेकर आओगे, घर पर भूल कर मत आना, ये बात हम आपको याद दिलाते हैं, कहीं सारे लोग भूल जाते हैं तो अपने घर से अपनी माचिस लेकर जाना, और अपनी माचिस से इस दीपक को जलाना, क्योंकि यदि आपने किसी और की माचिस ली, तो इस उपाय का फ़ल उसको मिल जाएगा, तो इसलिए इस बात का ध्यान रखना, अपने माचिस से इस दीपक को जलाना है, जो आप अब आप इन फूलों को एक-एक करके भी चढ़ा सकते हो और एक साथ भी चढ़ा सकते हो। यदि एक-एक करके यदि आप फूल चढ़ाओ तो ज्यादा बेहतर होगा। ठीक है। फूल का खिला हुआ आगे की तरफ रखना। इस बात का आप लोग थोड़ा बहुत ध्यान र शिवलिंग पर ही चढ़ाना है। चढ़ने के पश्चाद भले ही फिर वो नीचे गिर जाए, मतलब जलाधारी पर गिर जाए। कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब जैसे ही आप लोग अपने नौ चढ़ा देते हो, उसके पश्चाद पहले आप लोग अपना दीपक ठीक है। शिवलिंग के पास में चाहो तो आरती उतार सकते हो। अन्य था बिना उतारे भी आप लोग शिवलिंग के पास में कहीं पर भी इस दीपक सकते हो। ज्यादा पास में मत रखना। भगवान शिवजी को आँच ना लगे। उसके पश्चाद भगवान से प्रार् प्राथना और विनती करके वहां से उठ जाना और सीधा अपने आ जाना। तो दोस्तों यदि आप इस उपाय को सही तरीके से कर लेते हैं तो आपका वह तुरंत खत्म हो जाएगा। तो यदि आपका भी कोई मनोकामना हो तो आप इस उपाय को एक पर जरूर करना और आप कोई परेशानी में हो, कोई संकट में हो, तो भी इस उपाय को आप एक बार जरूर आजमाएगा। पूछते हैं कि ये पांच कनेर के फूल वाला उपाय करना किसको है? तो देखिए, यहाँ पर सीधी सी बात है कि ये पांच कनेर के फूल वाला जो उपाय है, ये किस लिए किया जा रहा है ये मनोकामना को पूर्ण करने के लिए किया जा रहा है या आपके जीवन में जो दुख और परेशानियां है उनको दूर करने के किया जा रहा है या आपका कोई बड़ा काम है जो की नहीं हो पा रहा है आप उसके इस उपाय को कर सकते हो है न तो सीधी सी बात ये है कि आप अपनी किसी भी तरह की मनोकामना के लिए इस वाले उपाय को कर सकते हो तो ये उपाय वह मानव कर सकता है जिस मानव को अपनी किसी भी तरह की मनोकामना भगवान शिवजी से पूर्ण करवानी हो और यदि कोई भी माताएं बहने जो है अपने घर की सुख और शान्ती के लिए घर में धन को बढ़ाने के लिए वाला उपाय करना चाहती है तो घर की जो बड़ी माताएं बहने होंगी वो इस पांच कलर के फूल वाले उपाय को खास रूप से करें क्योंकि माताएं बहने घर की लक्षमी होती है और जब घर की लक्षमी कोई खास उपाय करती है तो उसका फल ही बहुत जल्दी मिल जाता है और बहुत बड़ा होकर मिलता है अन्यथा इस उपाय को कोई भी मानव कर सकता है चाहे वह बड़ा हो, चाहे वो छोटा हो, चाहे वो बच्चा हो जिस मानव को ये पाँच कनेर के फूल वाला उपाय समझ आ गया वह मानव इस पांच कनेर के फूल वाले को मंगलवार के अश्टमी के दिन जरूर करें क्योंकि उसको इस उपाय को फल बहुत ही जल्दी मिल जाएगा क्योंकि मंगलवार की अश्टमी के दिन भगवान शिवजी बहुत आसानी से प्रसन्न हो जाते हैं तो आईए अब हम समझते हैं कि इस पांच कनेर के फूल वाले उपाय को आपको करना कैसे है और इस उपाय को करने का जो समय है वो क्या है तो देखिए मंगलवार के अश्टमी के दिन किये जाने वाले ये पांच कनेर के फूल वाला जो उपाय है ये रूप से सुबह के समय होगा किस समय होगा सुबह के समय होगा आपको कोशिश यही करनी है कि सुबह के समय हम इस पांच कनेर के फूल वाले उपाय को कर ले पर किसी कारण वश यदि आप सुबह इस उपाय को ना कर पाओ आपको कहीं काम से जाना हो या किसी और काम की वजह से आप उपाय को ना कर पाओ तो आपके पास फिर दूसरा मौका रहेगा जो कि शाम के समय का रहेगा प्रदोशकाल ही रहेगा अब भाई, प्रदोशकाल का समय भी एक बहुत ही लोगों के मन में प्रश्न जाता है कि भाई, ये समय होता कब है, कितने बजे से लेकर, कितने बजे के बीच तक का ये समय होता है, ताकि हमें उपाई के लिए जो है करने का समय पता लग जाए। तो हम आपको बता दें, प्रदोशकाल का जो एक समय होता है, शाम का समय वो होता है, शाम के छह हजार बजे से लेकर शाम के साथ या आठ बजे के बीच का, इस समय के बीच में आप उपाय को करेंगे, तो आपको उस उपाय का जरूर फल मिलेगा. तो शाम के छे हजार बजे से लेकर शाम के साथ बजे के बीच में आप लोग इस पांच कनर की फूल वाले उपाय को कर सकते हो तो भाई या बहुत सारे लोग यहां पर ये प्रशन भी जरूर करेंगे कि भाई हम तो नौकरी पे जाते हैं, हम अपनी ड्यूटी पे जाते हैं और आने में हमें देर हो जाती है, तो उस जगह पर हमें क्या करना चाहिए? तो देखिए, उन लोगों को भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है यदि आप लोग इस उपाई को शाम के समय प्रदोशकाल में कर रहे हैं और यदि आप आने में देरी भी हो जाती है, आपको आने में साथ बजे तक आप पाते हो तो भाई, आप साथ, दस या रात बजे तक भी यदि उपाई को करोगे, तो भी चल जाएगा और यदि इससे भी थोड़ा देर हो जाती है न, तो भी आप उपाय को कर सकते हो, क्योंकि मंगलवार की अश्टमी का दिन है, ये दिन बहुत ही कमाता है, पूरे साल भर में, इसलिए जब आपको मकान मिल जाए, जब आप इस उपाय को जरूर कर लेना है, न कोई भी उपाय ह तो आप कभी भी कर सकते हो, मंगलवार की अश्टमी के दिन, बस कोशिश करना कि समय के थोड़ा मतलब अंतरगत ही कर लो, पर कारणवश यदि ना कर पाओ, तो फिर आप थोड़ा देरी से भी कर सकते हो, आपको उपाय का फल जरूर मिलेगा, क्योंकि भगवान शिव पांच कनेर के फूल वाला उपाय है, तो सीधी सी बात है, इस उपाय में हमें पांच कनेर के फूल तो लेने ही लेने पड़ेंगे, अब यहाँ पर एक सबसे बड़ी गलती होती है, जो कि आप उपाय में करते हो, और आपको पता भी नहीं लगता है, जो कि हम आपको बता ह देखिए जो आप पांच कनेर के फूल लेकर आओगे सबसे पहले तो कनेर का फूल आप लोगों को पता होगा कि कैसा होता है हम आपको जब भी बता देते हैं कनेर के फूल वो होते हैं जो कि पीले कलर के होते हैं लंबे-लंबे से होते हैं आप लोगोंने देखे भी होंगे, वही कनेर का फूल होता है, तो आप लोगों को वैसे ही पांच कनेर के फूल लेकर आने, ये कनेर के फूल आप लोगों को बहुत आसानी से मिल जाते हैं, बस आपको इसका पेड ढूंडना होता है, और बहुत सारे फूल उसमें लगे हुए होते हैं